कमरे के बीच में एक मेज है जिस पर मेज़ पोश पड़ा है जो कि आगे से ढका है। मेज पर एक रोटी का टुकड़ा है। मेज के नीचे एक तराजू रखा है पर दिखाई नहीं देता। म्याऊं म्याऊं की आवाज़ होती है और दाहिनी तरफ़ से काली बिल्ली और बाईं तरफ़ से सफ़ेद बिल्ली प्रवेश करती है।
बिल्ली बहन नमस्ते। नमस्ते बहन, नमस्ते। अच्छी तो हो। अच्छी क्या हूँ, भूखी हूँ। मैं भी भूखी हूँ, खाने को कुछ ढूंढ रही हूँ। उस खोज में मैं भी निकली हूँ। मुझे महक रोटी की आती। हाँ, मेरी भी नाक बताती, पास कहीं है। रखी मेज पर है वो रोटी, लपकूं कोई आ न जाए तो। तू डर, मैं तो लेने चली।
काली बिल्ली लपकती है और रोटी लेकर भागने लगती है।
ठहर, कहाँ भागी जाती है रोटी लेकर? रोटी मेरी। रोटी तेरी? कैसे तेरी? रोटी मेरी। मैं न दिखाती तो तू जाती। अच्छा, क्या मैं खुद न देखती? क्या मेरी दो आंखें नहीं हैं? डरती थी उस तक जाने में। जा डरपोक कहीं की, जा भग, रोटी मेरी। रोटी कहे दे रही मेरी, मैं ले जाने तुझे न दूंगी। देख राह से मेरी हट जा, ले जाऊंगी तुझे न दूंगी। देखूं कैसे ले जाती है। जो पहले देखे हक उसका है रोटी पर। पहले दौड़े, दौड़ के ले ले, पहले उसका हक रोटी पर, रोटी पर पहला हक मेरा।
मैं कहती हूँ रोटी मेरी, मैं कहती हूँ रोटी मेरी।
दोनों झगड़ती है। रोटी मेरी रोटी मेरी कहकर एक दूसरे पर गुर्राती है। क्यों तुम दोनों झगड़ रही हो? तुम कहती हो रोटी मेरी, तुम कहती हो रोटी मेरी। रोटी किसकी? मैं इसका फैसला करूंगा। चलो कचहरी, मेरे पीछे पीछे आओ। बंदर दोनों से छीनकर रोटी अपने हाथ में लेकर चलता है। दोनों बिल्लियां पीछे पीछे जाती हैं। बंदर मेज पर बैठा है। रोटी का टुकड़ा सामने रखा है। दोनों बिल्लियां मेज के सामने इधर उधर खड़ी है। बोलो, तुमको क्या कहना है?
श्रीमान, पहले मैंने ही रोटी देखी थी, इससे रोटी पर पूरा हक मेरा बनता है।
बोलो, तुमको क्या कहना है?
श्रीमान, पहले मैं झपटी थी रोटी लेने, इससे रोटी पर मेरा हक पूरा बनता है।
एक आंख से देखी थी या दो आंखों से?
दो आंखों से, दोनों आंखों से।
एक टांग से झपटी थी या दोनों टांगों से?
दो टांगों से, दोनों टांगों से।
तुम दोनों का था गवाह भी?
कहीं ना कोई, कोई ना कहीं।
बात बराबर, बात बराबर। मेरा फैसला है कि रोटी तोड़ तोड़ कर तुम्हें बराबर दे दी जाए। मेरे पास धर्म कांटा है। बंदर मेज के नीचे से तराजू निकालकर लाता है। दो हिस्सों में तोड़कर दोनों पलड़ों पर रखता है और उठाता है। एक पलड़ा नीचे रहता है, दूसरा ऊपर। यह टुकड़ा कुछ भारी निकला, इसमें से थोड़ा खाकर हल्का कर दूं। फिर तराजू उठाता है। अब पहला पलड़ा ऊपर है और दूसरा नीचे। अब यह टुकड़ा भारी निकला, अब इसको थोड़ा खाकर हल्का कर दूं।
फिर तराजू उठाता है। अब पहला पलड़ा नीचे हो गया और दूसरा ऊपर। अब यह टुकड़ा भारी निकला। टुकड़े भी कितने खोटे हैं, एक दूसरे को छोटा दिखलाने में ही लगे हुए हैं। मुंह थक गया बराबर करते करते और तराजू उठा उठा कर हाथ थक गए। बिल्लियों को बंदर की चालाकी का पता चल गया। हाथ मलती हुई बड़ी उदासी से एक दूसरे को देखती हुई।
आप थक गए, अब ना उठाएं और तराजू। बचा खुचा जो उसको दे दें, हम आपस में बांट खाएंगी।
नहीं नहीं, तुम फिर झगड़ोगी। मैं झगड़े की जड़ को ही काटे देता हूँ, बचा कुचा भी खा लेता हूँ। इतना कहकर बची खुची रोटी भी बंदर खा जाता है और तराजू लेकर भाग जाता है।
आपस में झगड़ा कर बैठी, बुद्धि अपनी खोटी, अब पछताने से क्या होता, बंदर हड़पा रोटी।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे नए वीडियोस से अपडेट होने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। और हाँ, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.